इसको खुश करना है, इसको ऐसे खुश करना है कि मैं इसको ना अच्छे कपड़े दिखाऊं, इसको खुश करना है, इसको ना मैं देर तक बात करूंगा तो ये खुश होगा, इसको खुश करना है, इसके साथ ना मैं शॉपिंग जाऊंगा ना बेमतलब की तो ये खुश होगा। तो हम भैया दूसरों को खुश करने में लगे हैं, तो उसके हिसाब से हमारी चीज़ें बिहेवियर चेंज होता है, पर्सन टू पर्सन चीज़ें चेंज हो रही हैं। एक्चुअल में क्या है हम, एक्चुअल में हमें क्या अच्छा लगता है, एक्चुअल में क्या हमें चिल्लाना अच्छा लगता है, एक्चुअल में क्या हमें हंसना अच्छा लगता है, आपको पता ही नहीं है। पता तो बचपन में था, और बचपन में किसी ने तो चिल्ला के बंद करा के शट अप, क्यों चिल्ला रहे हो, दिखता नहीं क्लास में सब शांत है, तुम क्यों चिल्ला रहे हो, तुम क्यों हंस रहे हो, दिखता नहीं घर का माहौल कैसा है, क्यों हंस रहा है, क्या हो गया, क्यों खेल रहा है, क्यों खेल रहा है, मार्क्स देखें तेरे कितने आए हैं, क्यों खेल रहा है। और वो बच्चा सडनली ऐसे कि मैंने क्या किया, क्या हुआ, क्योंकि भाई वो बच्चा तो डिफॉल्ट सेटिंग में खुश है, उसको क्या लेना देना मार्क्स से, क्या लेना देना उस पेपर से, जो उसकी खुशी डिसाइड करेगा कि उसे हंसना कितना है, कितना रोना है, कितनी जोर से हंसना है। लेकिन ऐसा पेरेंट हम उसको ये चीजें याद दिलाते हैं कि तुझको ऐसा रहना है, नंबर अच्छे आए तब थोड़ा खुश हो सकता है, नंबर अच्छे नहीं आए तो चिल्लाने का या हंसने का, इवन खाना खाने का हक नहीं है तेरे को अब। और बच्चा अच्छा नंबर अच्छे लाने पड़ेंगे तभी मेरे पापा मम्मी मुझे प्यार करेंगे, अच्छा मैं शांत रहूंगा, साइलेंट रहूंगा, ऐसा दब्बू रहूंगा तो मेरे पापा मम्मी मुझे प्यार करेंगे या मेरी टीचर मुझे प्यार करेगी। उस बच्चे के लिए वो क्लासरूम जो होता है उसका, वो उसकी दुनिया है, क्योंकि उससे बाहर वो जाता ही नहीं कभी। वो तो घर से क्लासरूम, क्लासरूम से घर, घर से क्लासरूम, तो वो उसका वर्ल्ड है। अब उस वर्ल्ड में अगर उस पर कोई हंसा ना, उस दुनिया में अगर उसको किसी ने चिल्लाया ना, तो इसका मतलब उसको दुनिया से निकाल दिया गया है। अब वो उस दुनिया में रहने लायक नहीं है, अब उसको दुनिया प्यार नहीं करती। तो वो क्या करेगा, उस दुनिया को खुश करने के लिए जैसा दुनिया बता रही है वैसा होना शुरू हो जाएगा। टीचर कह रही है शट अप, चुप करो, पिन ड्रॉप साइलेंट, तो भैया वो साइलेंट है, साइलेंट है। उसने अपने अनकॉन्शियस माइंड में ये डाल लिया कि साइलेंट रहना, एक्सप्रेस ना होना, हंसना ना होना, ना हंसना, इन चीज़ों से मुझे प्यार मिलेगा, मेरे माँ बाप मुझे प्यार करेंगे, मेरे टीचर मुझे प्यार करेंगे, मेरे दोस्त मुझे प्यार करेंगे। और ये चीज़ें उसने अनकॉन्शियस माइंड में अपने डाल ली। एक होता है कॉन्शियस माइंड, जिसमें हमें चीज़ें थोड़ी बहुत याद रहती हैं, जो हमारे डे टू डे लाइफ में हमको हेल्प करती हैं काम करने के लिए, जिंदा रहने के लिए। एक होता है अनकॉन्शियस माइंड, जिसमें हम ऐसी चीज़ें डालते हैं जो हम कभी याद नहीं करना चाहते और उनको दबा के रखना चाहते हैं। और जब आपको स्टेज में बुलाया जाता है कोई प्रेजेंटेशन देने के लिए, अचानक हे संजय स्टेज पे आ, अपना इंट्रोडक्शन दे, तो जो एक आ, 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 ये जो फीलिंग आती है, आ, गला बंद होने की, सांस भारी होने की, हाँ, हाँ, सांस ली नहीं जाती। हमने वो अनकॉन्शियस जो चीज़ें थी बचपन की, उस पर उंगली कर दी किसी ने, पोक करना बोलते हैं इसको, पोक कर दिया। अब उस उंगली कर दी मतलब वो चीज़ें फिर से जिंदा कर दी, एक तरीके से याद दिला दी। क्योंकि वो चीज़ें तो मैं जब छोटा था, मेरे टीचर स्कूल में मैंने तो वो दबा दी थी और मैं भूल गया था। लेकिन जैसे ही चीज़ें उम्र बढ़ी, मेरी उम्र बढ़ी, वो चीज़ें बढ़ती गई, बढ़ती गई मेरे साथ। मैं 25 साल का हुआ, 26 साल का हुआ, वो चीज़ें और बढ़ गई, लेकिन मैंने कभी उनको याद नहीं किया, उनको दबा के रखा। लेकिन आज इस टीचर ने या आज इस ट्रेनर ने मुझको स्टेज पे बुला के वो चीज़ें फिर से याद दिला दी, फिर से उंगली कर दी उनमें। अब वो चीज़ें सडनली मुझे याद आ गई, इसलिए हाँ हाँ सांस नहीं आ रही, इसलिए गला बंद हो रहा है, इसलिए हाँ स्टेज पे ऐसे जाने पे लग रहा है कि मर जाऊंगा मैं, मर जाऊंगा, चट्टान से गिर जाऊंगा। लेकिन क्या मुझे आप बताओ, स्टेज पे जाके बोलने से आप सच में मर जाओगे? क्या आप सच में चट्टान से गिर जाओगे, पहाड़ी से गिर जाओगे? ऐसा तो नहीं होता।